तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सीजनल Flu के बारे में। फरवरी लास्ट से और मार्च के स्टार्टिंग के पंद्रह दिन का ये जो टाइम होता है पूरा, ये सीजनल Flu के लिए बहुत परफेक्ट टाइम होता है होने का। आप, आपके घर में या आपके आसपास आपने बहुत सारे लोग इस वक्त देखे होंगे जिनको सीजनल Flu हो रखा है। तो ये जो मौसम है ये कैसा है, ठंड से अब आप गर्मी की तरफ जा रहे हैं, मौसम शिफ्ट हो रहा है ठंड से गर्मी की तरफ। तो इस मौसम में आपको सबसे ज़्यादा सीजनल Flu होता है। बच्चे हो या बड़े, दोनों ही बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं इस सीजनल Flu से। और अब मैं आपको बताऊंगी इसके कुछ लक्षण और आगे इस वीडियो में इस सीजनल Flu के लिए कुछ Homoepathic medicine जो इसको प्रिवेंट करेंगी। और अगर आपको ऑलरेडी सीजनल Flu हो गया है तो कैसे आप किस medicine से इसको ठीक कर सकते हैं वो भी हम वीडियो के लास्ट में बनाएं बताएंगे आपको, तो वीडियो पूरी देखते रहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सीजनल Flu क्या होता है, कैसे होता है, what is seasonal flu। तो किसी पर्टिकुलर सीजन में जब, मतलब किसी एक मौसम में कोई बीमारी हुई, मतलब Flu हुआ, तो वो सीजनल Flu हो गया, ठीक है। तो इसका पर्टिकुलर मौसम क्या है? इसका पर्टिकुलर मौसम है जब मौसम बदलना शुरू हो रहा है, जो टाइम है, सीजन है, वो बदलने शुरू हो रहे हैं। जैसे कि अभी का सीज़न है फरवरी और मार्च के बीच में ठंड जा रही है और गर्मी आ रही है, तो ये मौसम सीजनल Flu का हो गया। और इधर जब गर्मी से ठंड आती है, ठीक है, नवंबर के टाइम का जो महीना होता है, जब उस टाइम पे भी आप सीजनल Flu के बहुत ज़्यादा केसेस देखेंगे क्योंकि तभी मौसम बदल रहा होता है। तो सीजनल Flu कुछ bacteria या वायरसेस के, के से होता है। जो ये मौसम जो है बदलने वाला मौसम, ये उन bacteria और वायरस के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल होता है, मतलब उनके लिए बहुत ज़्यादा अनुकूलित होता है, ठीक है। तो मेजोरिटी में Flu viral इन्फेक्शन की वजह से होता है, जिसका नाम है Influenza वायरस, ठीक है। Influenza वायरस की वजह से सीजनल Flu होता है। और ये वायरस मतलब हमें कैसे अटैक करता है, हमको कैसे होता है, ये एयरबॉर्न होता है। एयरबॉर्न मतलब हवा से, मतलब हमारे आसपास कोई भी इससे संक्रमित लोग हैं तो जो खांस रहे हैं, छींक रहे हैं, तो उनकी बॉडी से जो भी डिस्चार्ज या ड्रॉपलेट्स आ रही हैं पानी की, जैसे उन्होंने छींका तो पानी जो छींटे निकली, ठीक है, छींकने के बाद से खांसा तो जो मुंह से छींटे निकली तो वो छींटे आपके कांटेक्ट तक आ रही हैं। आप कहाँ हैं, आपने कोई मास्क वगैरह कुछ नहीं लगाया है, मान लो उनकी छींटे आपके हाथ पे गिरी और आपने फिर उसी हाथ से खाना खा लिया तो वो आपके अंदर गया, या आप सामने खड़े हो उसने छींटा, उसकी पानी के ड्रॉपलेट्स आपके ऊपर आई, तो इस तरह से आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो इसलिए ये एयरबॉर्न होता है। और यूजुअली क्या होता है, जब हमें ये इन्फेक्शन हो गया होता है तो इसको बाहर शो होने में ही एक से दो दिन लग जाते हैं। जैसे हमें आज हुआ, कोई ऐसा व्यक्ति था जिसको Flu हो रखा है, हम उसके कांटेक्ट में गए तो हमको उससे आज Flu हो गया, लेकिन हमारी बॉडी में आज इसके लक्षण नहीं आएंगे, इसके लक्षण आने में दो दिन लगेंगे। कल भी आ सकता, हो सकता है कि कल आ जाए, कल नहीं आया तो परसों आ सकता है। तो ऐसे एक से लेकर दो दिन का टाइम ही लेता है लक्षण दिखाने में। अब हम इसके सिम्टम्स की बात करते हैं कि इसके लक्षण में क्या-क्या होता है।
पहले गले में खराश हो गया, आपको खसखस होगा, अजीब सा लगेगा, कुछ चुभ रहा है, सही से बोलने में दिक्कत होगी, गले में दर्द भी हो सकता है। दूसरा बॉडी पेन होगा, बहुत आपको दर्द हो रहा है, दुख रहा है कहीं, ज़रूरी नहीं कि पूरी बॉडी में हो रहा है, कहीं बॉडी पार्ट्स में भी हो सकता है, पैर में या हाथ में ही दर्द शुरू होगा। नाक बहनी शुरू होगी आपकी, आप देखोगे कि नाक से पानी आए जा रहा है, रनिंग या वाटरी नोज़ आपको देखने को मिलेगी। और Fever, Fever धीरे धीरे आपको चढ़ना शुरू होगा। Fever का ये है कि Fever हाई ग्रेड का भी हो सकता है या फिर मॉडरेट ग्रेड का भी हो सकता है। इसका मतलब क्या है, इसे आप देखेंगे Fever निन्यानवे से लेकर सौ तक की रेंज का भी हो सकता है या फिर हाई भी जा सकता है, सौ से ऊपर जाएगा, एक सौ एक या एक सौ दो, इस तरह का हाई भी हो सकता है, इस तरह का Fever इसमें रहेगा। और, और बाकी का कितना ज़्यादा हाई Fever जाता है ये डिपेंड करता है कि आपकी सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शन पे, कि आपको जो इन्फेक्शन है वो कितना ज़्यादा सीवियर, आपको कितना ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन हुआ है और बाकी आपकी जो बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है वो कितना काम कर रहा है, आपका, आपकी जो इम्यूनिटी है वो इस इन्फेक्शन से आपको कितना प्रोटेक्ट कर पा रही है, इस, इस पे डिपेंड करता है कि आपको Fever कितना ज़्यादा हाई होगा। और क्या आपको हेडेक भी देखने को मिलेगा, सर में भी आपको दर्द होगा, हल्का भी हो सकता है या बहुत ज़्यादा तेज़ भी हो सकता है। ओवरऑल पूरी बॉडी में आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस नज़र आएगी, ऐसा लगेगा कि आप बहुत थके हुए हैं, आपको बस मन करेगा कि कहीं थोड़ी सी कहीं कुर्सी मिल जाए तो मैं बैठ जाऊँ, कहीं बेड मिल जाए, बिस्तर मिल जाए तो मैं लेट जाऊँ। इस तरह से आपको वीकनेस रहेगी, डलनेस रहेगी, आपको वो कुछ भी करने सोचने का मन नहीं करेगा। और अब बात करते हैं इसकी preventive medicine की, मतलब किस medicine को खाने से हम इस सीजनल Flu इन्फेक्शन से बच सकते हैं। तो जो पहली Homoepathic medicine है उसका नाम है influenzinum 200। 200 की पोटेंसी में हमें लेना है। तो इसको हमें कैसे लेना है, जो एडल्ट्स मतलब बड़े लोग हैं, सत्रह साल से ऊपर के लोग हैं, उनको लेना है। दो बूंद जीभ पर डालनी है सुबह खाली पेट, आप सोकर उठे आपने ब्रश किया तो सुबह खाली पेट आपको इसकी दो बूंद जीभ पे डाल लेनी है। और इस medicine को आपको सप्ताह में सिर्फ एक बार लेना, वंस अ वीक लेना है, ऐसा नहीं कि आप रोज़ ले रहे हैं तो ओवरडोज हो जाएगा जो आपको नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो पहले तो हमें लेना ही नहीं है, हमें इसको सिर्फ सप्ताह में एक बार कोई एक दिन डिसाइड कर लिया, जैसे हमने संडे डिसाइड कर लिया तो संडे ही हमको लेना है, अगले संडे में भी, ठीक है। तो सप्ताह में एक बार खाली पेट, दिन में सुबह सुबह खाली पेट दो बूंद इसकी लेनी है। और बच्चों के लिए, जो बच्चे छोटे हैं हमारे, मतलब पंद्रह साल से नीचे तक के लोगों के लिए, बच्चों के लिए आप एक बूंद डालेंगे जीभ पर, ठीक है। और अगर बच्चा बहुत छोटा है, मतलब पाँच साल के अंदर का है गया, मतलब पाँच साल के अंदर का बच्चा है और वो एक बूंद मतलब नहीं, बूंद से नहीं ले सकता, तो आप उसको एक चम्मच पानी लेना है, एक चम्मच पानी में एक बूंद हमने medicine की डाल दी और उसको पिला दी, आप इस तरह से भी दे सकते हैं। और बच्चों को भी सप्ताह में एक बार ही देनी है। और दूसरी जो medicine है उसका नाम है आर्सेनिक एल्बम, इसको लेना है थर्टी पोटेंसी में। तो इसको कैसे लेना है, इसकी दो बूंदें हमें डालनी है अपनी जीभ पर, दिन में तीन बार, सुबह दोपहर शाम तीनों बार लेना है, हमें डालना है। और कितने दिन, लगातार तीन दिन तक हमको इसका ऐसा करना है। हमने आज लिया, कल ली medicine, परसों ली, कैसे ली, दो बूंदें हमने जीभ पर डाली तीन बार, सुबह डाली, दोपहर डाली, शाम में, दिन में तीन बार हमें इसको लेना है, दो बूंदें जीभ पर डालनी है और लगातार तीन दिन के लिए लेना है। और तीन दिन बाद क्या करना है, इसको बंद कर देना है। तो ऐसा ही इस medicine के साथ करना है। तो हमने influenzinum एक बार सप्ताह में ली, ठीक है, और उसके बाद हम आर्सेनिक तीन दिन तक ले रहे हैं। अब तीन दिन के बाद आर्सेनिक तो बंद कर दी, तो influenzinum का क्या है, आप नेक्स्ट सप्ताह भी एक बूंद डाल सकते हो, बस इससे ज़्यादा नहीं influenzinum डालनी है, मतलब दो सप्ताह आपने डाली। अब आगे जाते हैं, फिर हमने तीन दिन बाद तो आर्सेनिक बंद कर दी थी और influenzinum हमने सप्ताह में दो बार डाली, एक एक बार, एक एक मतलब सप्ताह में दो बार ली, दो दो बूंद, ठीक है। अब पंद्रह दिन के गैप, पंद्रह दिन के बाद हमें इस पूरी डोज को दोबारा से रिपीट करना है। कैसे रिपीट करना है? जो influenzinum हम सप्ताह में एक बार ले रहे थे, influenzinum टू हंड्रेड सप्ताह में एक बार लेनी है, दो बूंद खाली पेट वो लेनी है। और उसके बाद आर्सेनिक है, वो आर्सेनिक थर्टी पोटेंसी में दो बूंद हमें लेनी है दिन में तीन बार और तीन दिन के लिए बस, फिर बंद, ठीक है। बस पंद्रह दिन के बाद रिपीटेशन कर ली, तो ये एक महीने का कोर्स हमारा हो गया। पहले हमने ली medicine बंद कर दी, फिर पंद्रह दिन बाद हमको फिर से medicine लेनी, फिर बंद कर दी, प्रिवेंटिव वाला हो गया। अब अगर आपको ऑलरेडी इन्फेक्शन हो चुका है, आपके अंदर बॉडी में ऑलरेडी इन्फेक्शन है, तब आप क्या करेंगे? तो सबसे पहले हम जो Influenza medicine है हमारी टू हंड्रेड पोटेंसी में, अब हमें इसको क्या लेना है, पाँच दिन लगातार लेना है। ये तब की बात कर रहे हैं जब हमें ऑलरेडी इन्फेक्शन हो चुका है। पाँच दिन लगातार हमें इसको लेना है। कैसे लेना है? दो बूंद जीभ पर डालनी है खाली पेट, रोज़ सुबह सुबह खाली पेट दो बूंद जीभ पर डालने लिए पाँच दिन के लिए, सिर्फ लगातार पाँच दिन के लिए डालनी, उसके बाद इसको बंद कर देना है, फिर दोबारा इसकी डोज नहीं लेनी, रिपीट भी नहीं करना। छः सिक्स डे या सेवन डे, छठे सातवें दिन नहीं लेनी, सिर्फ पाँच दिन तक के लेनी है। और नेक्स्ट हम medicine बताएंगे, एक श्वाबे कंपनी की है, Schwabe elf C F cold and flu नाम की है, इसमें टेबलेट्स फॉर्म में होती है। तो अडल्ट्स के लिए जो सत्रह साल से ऊपर के हैं उनको क्या कहना है, दो दो टेबलेट्स लेनी है, सुबह दोपहर शाम, दो टेबलेट सुबह, दो दोपहर, दो शाम शाम में, ठीक है। और जो बच्चे हैं उनको एक सुबह, एक दोपहर और एक शाम। और जो बहुत छोटे बच्चे हैं, जैसे मतलब पाँच साल से नीचे के हो गए, बहुत छोटे हैं, तो उनको क्या करना है, आधी गोली लेनी है, आधी टेबलेट लेनी है सुबह दोपहर शाम। तो बच्चे अगर चूस नहीं पा रहे तो भाई आधी टेबलेट को पानी में थोड़ा सा घोल देना है और उसको पिलाना है, ठीक है। इस तरह से लेना है। ये पूरा इसका जो एक छोटी सी शीशी आएगी उसको ख़त्म कर देना है आपको लेके, ठीक है। और या फिर अगर आप ठीक हो गए तो आपको बंद कर देना लेना है। तो ये है medicine, आपको किस तरह से लेना है। और बाकी ये कोई वैसा नहीं है कि आपको परमानेंट आपको इलाज हो ही जाएगा। अगर आपको लगता है कि कोई और दिक्कत है तो आप अपने डॉक्टर के पास जाइए, आपके लक्षण क्या है, आपके सिम्टम्स क्या है, आपकी बॉडी बॉडी के हिसाब से आप किस तरह से रिएक्ट कर रहे हो, कितना सीवियर इन्फेक्शन, इस हिसाब से तो आपको डॉक्टर के पास जाके दिखा के आप ठीक कर सकते हो। बाकी ये था आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।